IAS Prep पर आपका स्वागत है। यूपीपीसीएस में लगातार बदलाव हो रहे हैं और फिर से एक खबर आ रही है कि परीक्षा और साक्षात्कार में बड़े बदलाव की उम्मीद। साक्षात्कार में जो परिवर्तन हुआ है हम इसको देख चुके हैं, पहले भी आप पढ़ चुके होंगे। 200 मार्क्स की जगह 100 मार्क्स का, 100 मार्क्स का साक्षात्कार होगा। अच्छी बात है, अच्छी पहल है। आज जो नई खबर है यह है कि सीसीटीवी और जैमर पर रहेगा जोर, मनचाहे परीक्षा केंद्रों का आवंटन किया जाएगा। जैमर और सीसीटीवी कैमरे पर जो जोर की बात है वो अब की बार की ही प्रारंभिक परीक्षा जो अपर सबऑर्डिनेट का एग्जाम हुआ है उससे पहले ही सुनाई दे रही थी, लेकिन इसमें आयोग के द्वारा एक स्पष्टीकरण दिया गया है कि उतना बढ़िया व्यवस्था हम जितना चाहते थे नहीं कर पाए क्योंकि बजट नहीं था हमारे पास, ऐसा उन्होंने कहा है। लेकिन अब ये कह रहे हैं कि जो भी कमियां हैं, जो भी गुंजाइश है, जहां पे भ्रष्टाचार की गुंजाइश है या कुछ भी गड़बड़ होने की गुंजाइश है, वहां पर अब सुधार करेंगे निरंतर, बजट की मांग की जाएगी, आगे सारे काम होंगे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो खबर है वो है कि अब आपको परीक्षा केंद्र का ऑप्शन दिया जाएगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि लोगों को परीक्षा देने के दौरान बहुत ही लंबी दूरी तय करनी पड़ती थी, उससे एग्जाम तो डिस्टर्ब होता ही था, पैसे भी बर्बाद होते थे। सबके पास इतने पैसे नहीं होते हैं कि वो इतने पैसे बर्बाद करके एग्जाम देने जाएं, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी पहल है। अन्य आयोग में पहले से ऐसी व्यवस्था थी, लेकिन अब यहाँ पर ये व्यवस्था नहीं थी, जैसा चाहते थे या आवंटन कर देते थे। आधार भी कुछ समझ में नहीं आता था, कभी किसी का दूर भेज दिया, कभी नज़दीक भेज दिया, तो कुछ ये निश्चित नहीं था। इस बार का जो पेपर था उसमें ऐसे ही आवंटन हो गया था, पिछले परीक्षाओं में जैसे आवंटन होता था। लेकिन इस बार अब जो फॉर्म आएंगे उसमें ये कह रहे हैं कि अब हम परीक्षा केंद्र का ऑप्शन देंगे। एक और इसमें पहल है, ये कह रहे हैं कि जिन लोगों के पाल यानी कि जिनके रिलेटिव्स, उनके बच्चे हों चाहे जो हों, अगर वो परीक्षा दे रहे हैं तो शुचिता को ध्यान में रखते हुए उन कर्मियों को परीक्षा से बाहर करने का निर्देश जारी किया गया है, जिससे कि किसी तरह की बेईमानी, किसी तरह की नकल जैसी घटनाएं ना हो पाएँ। और आयोग इधर लगातार लंबित परीक्षाओं के परिणाम जारी कर रहा है और आगे कह रहे हैं कि दिसंबर तक जितने भी रिजल्ट हैं, जो भी रुके हुए रिजल्ट हैं, तो दिसंबर तक उन रिजल्ट को घोषित कर दिया जाएगा। जो भी रिजल्ट्स हैं उनको दिसंबर तक घोषित कर दिया जाएगा। इसी साल के दिसंबर की बात हो रही है। और यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर रिजल्ट घोषित होंगे तभी नई वैकेंसी आगे बढ़ेगी और जो लोग अच्छा पेपर करके बैठे हुए इंतज़ार कर रहे हैं उनको नौकरियां मिलेंगी, आगे प्रोसेस बढ़ेगा। तो ये खबर थी जो आपसे शेयर करना चाहता था। अब खूब मन लगा के पढ़िए, लग रहा है कि सब कुछ अच्छा ही होगा। थोड़ा समय ज़रूर लग रहा है क्योंकि अच्छे कामों की गति जो होती है वो धीमी होती है। अच्छे से आप लोग पढ़ाई करें, ऑल the best. अच्छी लगी ये न्यूज़ तो इसको शेयर करें, पढ़ाई करते रहें जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।